ऐसे meditation से क्या प्राप्ति हो जाएंगे? क्या प्राप्ति हो जाएंगे? क्या प्राप्ति होंगे? हाँ जी, शांति और शक्ति। और विजुअलाइज करो अपने आप को कि अगर हम एक महीना भी लगातार मेडिटेट करेंगे, पता तो होना चाहिए ना प्राप्ति। फिजिकल एक्सरसाइज की प्राप्ति पता है, इसलिए आजकल देखो जो नई एक्सरसाइज करने वाले भी हैं, कर रहे हैं आजकल के नहीं, पहले इतना नहीं था, अभी लोग वॉक करेंगे, जिम जाएंगे, हेल्थ कॉन्शियस होते जा रहे हैं। क्यों? प्राप्ति का पता है। ऐसे ही अगर हम रोज मेडिटेट करेंगे तो क्या प्राप्ति होगी? हाँ जी, विकर्म विनाश होंगे। <laughs> हाँ जी, मन का संतुलन बना रहेगा, शांति मिलेगी और खुशी मिलेगी और स्टेबल हो जाएंगे, परमात्मा से ड्रिल कर सकेंगे, कनेक्ट कर सकेंगे। हाँ, इंद्रियों के ऊपर विजय प्राप्त हो जाएंगे। और क्या चाहिए? जो सारी चीजें आप कह रहे हो वो तो हम बाहर ढूंढ रहे हैं, शांति, खुशी, प्यार। शांति को जगह में ढूंढ रहे हैं, प्यार को लोगों में ढूंढ रहे हैं, खुशी को चीज़ों में ढूंढ रहे हैं। संतुलन समझते हैं जब सब बाहर ठीक हो जाएगा तो यहाँ पर अपने आप संतुलित हो जाएंगे। वो सब बाहर थोड़ी ना है। वो इस एक प्रैक्टिस से आत्मा को सब कुछ अनुभव होना शुरू हो जाता है। और जब आत्मा को सब कुछ अनुभव होना शुरू हो जाता है तो उसके जीवन में ऑटोमेटिकली संतुष्टता आती है। नहीं तो जीवन पता है कैसा होता है? इच्छाएं, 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 ये भी चाहिए, ये भी चाहिए, ये भी चाहिए, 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 चाहिए। क्यों चाहिए चाहिए? क्योंकि हर चाहिए से मुझे क्या मिल रहा है? हर चीज़ जो मेरी लिस्ट में चाहिए है, डिजायर्स होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए? इच्छाएं। एक तरफ गीता में लिखा हुआ है क्या बनो? इच्छा मात्रम अविद्या। आपको विद्या भी नहीं हो इच्छाओं की। और फिर दूसरी तरफ हम कहते हैं नहीं नहीं इच्छाएं तो होनी चाहिए। तो इच्छाएं होनी चाहिए कि नहीं होनी चाहिए?
क्या क्या इच्छाएँ होती है हमारी, एक लंबी लिस्ट होती है ना, और एक इच्छा पूरी होती है उसके पीछे दूसरी, फिर वो पूरी होती है उसके पीछे तीसरी, और हमें लगता है हमारी इच्छाएँ पूरी हो जाएँगी तो हम कैसे हो जाएँगे? संतुष्ट। और धीरे धीरे अनुभव क्या कह रहा है कि इतना सब कुछ आ गया है, इतना सब कुछ आ गया है, तो भी संतुष्टता की जगह क्या बढ़ती जा रही है? असंतुष्टता। क्यों? क्यों? क्योंकि हर चीज जो हमें चाहिए उस चीज से हम क्या लेने की कोशिश कर रहे हैं? खुशी। पर वो चीजें खुशी देने के लिए तो बनी नहीं हुई ना, वो चीजें खुशी देने के लिए बनी नहीं है। वो चीजें क्या देने के लिए बनी है? आज एक गाड़ी है, वो गाड़ी क्या देने के लिए बनी है? शरीर को कंफर्ट, कि आप एक जगह से दूसरी जगह पर ट्रैवल करें तो आप कंफर्टेबली ट्रैवल कर सके। इसका ये मतलब नहीं है कि आप अगर मर्सिडीज में बैठे हैं तो खुश भी होंगे। ऐसा हो सकता है कि कोई मर्सिडीज में बैठा है लेकिन थोड़ा सा उदास और परेशान है, हो सकता है कि नहीं हो सकता है, क्योंकि वो बहुत कंफर्टेबल हो सकता है। पर यहाँ पर अगर उसका मन कमज़ोर है और गलत सोच रहा है तो वो इतने कंफर्टेबल सीट पर भी बैठ करके उदास और परेशान हो सकता है। वहीं पर कोई बस में भी बैठा हो सकता है, साइकिल पर भी हो सकता है, लेकिन अगर उसका मन सही सोच रहा है, वो मन का मालिक है, तो हो सकता है बॉडी से थोड़ा अनकंफर्टेबल हो लेकिन मन से खुश हो। तो चीज़ें लेना गलत नहीं है, लेकिन चीज़ों का पर्पस है। गाड़ी कंफर्ट देने के लिए आप एक जगह से दूसरी जगह अच्छे से ट्रैवल कर सकें, फ़ोन आप एक दूसरे से अच्छे से बात कर सकें, घड़ी आप टाइम देख सकें। लेकिन हमारा जो मीडिया है वो ये नहीं कहता है। आप न्यारे होकर के टीवी पर हर एड देखो तो वो एड क्या दिखा रही है कि आप ये लेंगे तो क्या मिलेगी। हर एड आप देखो, चाहे वो टूथपेस्ट की एड है, चाहे वो लोन पे खरीदे हुए घर की एड है, वो हर एडवर्टाइजमेंट आपको क्या दिखाने की कोशिश कर रही है कि आप ये लेंगे तो आपको क्या मिलेगी। एक स्माइलिंग सा चेहरा होता है कि नहीं, और हम खाली हैं तो हम फंस जाते हैं। एक्चुअली अगर हम साइलेंस में बैठ करके अपने को पूछे ना, तो हमें चीज़ें नहीं चाहिए, हमें क्या चाहिए? हमें खुशी चाहिए, हमें खुशी चाहिए, हमें वो परिवार का प्यार चाहिए। लेकिन मुझे पता नहीं है कि वो कहाँ से मिलेगा, तो वो ऐड मुझे ऐसा दिखाती है कि शायद लोन पर घर खरीद लेंगे, इकट्ठे बैठेंगे, इकट्ठे उस गाड़ी में कहीं घूमने जाएँगे तो क्या मिलेगी? खुशी।
और मिलती भी है अल्पकाल की, टेम्प्ररी। आप कोई चीज़ लेकर के आते हो ना तो वो स्टिमुलेंट का काम करती है, तो मन कहता है वाह मैंने खरीद लिया, अब मेरे पास भी गाड़ी है, अब हम मिलकर घूमने जाएंगे, अब सब कुछ ठीक हो जाएगा। तो एक दिन दो दिन वो चीज़ हमें अच्छा सोचने में मदद करती है। कोई ना कोई आधार हम लेते हैं, उस आधार को यूज करके अच्छा सोचते हैं, चीज़ वहीं रह जाती है। थोड़े समय के बाद चीज़ वहीं रह जाती है, सोच बदल जाती है। अब सोच में तो ये टेंशन आ गया कि लोन कैसे उतारेंगे, ये कैसे करेंगे, तो वो सारी खुशी किसमें बदल जाती है? वो बोझ में बदल जाती है। तो चीजें लेना गलत नहीं है, लेकिन चीजें शरीर को सुख देंगी और आप उसको क्वांटिफाई कर सकते हो, आप उसको क्वांटिफाई कर सकते हो, ये चाहिए, ये चाहिए, ये चाहिए, ये चाहिए। वो हमारे जीवन की आवश्यकताएं हैं। आवश्यकताएं और इच्छाएं सेम नहीं होती हैं। आवश्यकताएं होती हैं, वो पहले तो तीन लाइन, तीन शब्द में ही आवश्यकताएं बोल देते थे। कौन से तीन शब्द थे? रोटी, <laughs> कपड़ा, मकान। किसके पास रोटी कपड़ा मकान नहीं है? और उससे भी बहुत ज्यादा हमारे पास है, है कि नहीं? उससे भी बहुत ज्यादा। तो आवश्यकताएं सबकी पूरी हो गई हैं, लेकिन हो गई हैं या हो जाएंगी वो इतनी बड़ी बात नहीं है। गांधी जी बहुत सुंदर कहते थे, there is enough for everyone's need, but there is not enough for everyone's greed. तो नीड्स तो पूरी हो जाएंगी क्योंकि वो शरीर की ज़रूरतें हैं, ज़रूरत, नीड, आवश्यकता। लेकिन इच्छाएं वो होती हैं जिससे हम थोड़ी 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 खुशी मन को देते हैं, टेम्पररी, अल्पकाल की, थोड़ी थोड़ी थोड़ी। और फिर होता क्या है, हम इस जाल में फंस जाते हैं, क्योंकि जिस चीज़ से हमें थोड़ी सी खुशी मिली है तो हमें ये नहीं पता कि उस चीज़ को आधार बनाकर मैंने अच्छा सोच करके वो खुशी क्रिएट की थी। मुझे ये नहीं पता, मुझे लगता है खुशी किसने दी थी? चीज़ ने। तो मेरा मन कहता है अब मुझे क्या चाहिए, एक और। एंड सबसे बड़ा नुकसान क्या है एडिक्शंस का, कि जो चीज़ आपको आज जितनी खुशी दे रही है वो कल उतनी नहीं देगी। तो आज मारुति आपको जितनी खुशी दे रही है, कल मारुति उतनी खुशी नहीं दे सकती। अब कौन सी चाहिए? नहीं दे सकती, वो सेम नहीं दे सकते। तो अब आपको कौन सी चाहिए? सीधा मर्सिडीज। <laughs> पर भाव है कि डोज तो बढ़ानी ही पड़ेगी आपको।
इस महीने जितना पे पैकेज खुशी दे रहा है, सुख नहीं खुशी। खुशी क्या होता है? एक संकल्प, अच्छा इतनी मेरी इनकम है, तो अगले छह महीने के बाद अगर वो इंक्रीमेंट नहीं होता तो सोच कैसे परिवर्तन हो? सोच को परिवर्तन होने के लिए कहना तो पड़ेगा ना, मेरी बढ़ गई, प्रमोशन हो गया, बोनस मिला, तो वो सोच खुशी देती है। लेकिन सोच हमें क्रिएट करनी आती नहीं है, इंडिपेंडेंटली क्रिएट करनी आती नहीं है, तो हमने उसको हर चीज़ के ऊपर डिपेंडेंट करके रखा हुआ है और इसलिए हमारी इच्छाएं बढ़ती जाती हैं। और जब हमारी इच्छाएं बहुत बढ़ती जाती हैं तो सबसे बड़ा नुकसान, खुशी भी एक ऐसे है जैसे किसी को शराब की लत लग जाए, एडिक्शन, तो वो शराब उसको टेम्पररी खुशी देता है ना, ईज करता है, रिलैक्स फील करता है, थोड़े समय के लिए उसको सारा दुख भूल जाता है। तो आप किसी को बोलो छोड़ दो, छोड़ दो, छोड़ दो, उससे नहीं छूटती है, क्योंकि उतना समय उसको क्या मिलता है? सुख मिलता है। तो वो झूठ बोल करके भी पिएगा, चोरी करके भी पिएगा, छिपा करके भी पिएगा, जब तक उसके अंदर का खालीपन आप किसी और चीज से नहीं भरते तब तक वो पिएगा। ऐसे ही मुझ आत्मा को खुशी तो चाहिए ही चाहिए, चाहिए ही चाहिए। आप अगर क्रिएट नहीं करोगे खुद से तो वो फिर कहाँ से लेगी? बाहर से। अब उसकी बाहर की इच्छाएं बढ़ती जाएंगी और उसकी कैपेसिटी शायद इतनी नहीं है, उसकी इनकम शायद इतनी नहीं है, तो फिर उसका मन कहता है गलत करने के लिए। अभी तक उसका मन गलत करने के लिए नहीं कहता था। अनएथिकल हम क्यों होते हैं? क्यों हम कहते हैं थोड़ा झूठ बोल लें, थोड़ा रिश्वत ले लें, थोड़ा चोरी कर लें, चाहिए चाहिए, क्योंकि खुशी तो मुझे चाहिए, हर हालत में चाहिए और मेरे से क्रिएट नहीं। जैसे खाना है, मुझे चाहिए चाहिए ना, पेट को तो चाहिए चाहिए। आप खुद से बना करके नहीं खाओगे तो आप बाहर से ऑर्डर करोगे, आप बाहर से ऑर्डर भी नहीं कर सकते तो आप चोरी करके भी खाओगे। खाना तो चाहिए ना, क्योंकि वो शरीर की क्या है, खुराक है। तो कहते मजबूरी है, उसने मजबूरी में ऐसा किया। ऐसे खुशी आत्मा की खुराक है, आप उसको क्रिएट नहीं करेंगे तो वो मजबूर होकर के फिर गलत करके भी गलत तरीकों से टेम्पररी खुशी लेती जाती है। और फिर धीरे धीरे हम इस एडिक्शन में इतना फंस जाते हैं, वो इच्छाएं, फिर एडिक्शंस, फिर डिपेंडेंसी, कि हमारी जीवन एक मालिक से किसकी हो जाती है? गुलाम के, गुलाम की।